वीडियो और आप सभी लोगों ने बहुत ज़्यादा वेट कर रहा है M.I.U.I.10 ग्लोबल स्टेबल अपडेट का तो फ्रेंट्स आप सभी लिए एक गुड न्यूज है क्योंकि एक और न्यू अपडेट का ग्लोबल स्टेबल अपडेट आने वाला है जिसका बिल्ड नमब अपसों को भी फिक्स कहिया गया जिनकी हमें जरूरत भी थी तो इस वीडियो में मिलेगी आपको बिल्कु करेट इन्फोर्मेशन ये अपडेट कब आएगा कैसे आएगा तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज इसे लाइक करना तो चलिए फिर स्टार्ट करते है तो गाइस सबसे पहले मैं आप सभी लोगो बदाता हूं कि अभी ड्मी नोट 5 में एक दो मही ने पहले ही MioNN के सिस्टम पर एक अपडेट आया था जो कि Mio 10 Global Stable का था और दोसों ये Stable में फर्स्ट अपडेट ता जिसका बिल नमबर था 10.0.2.0 और आप सभी लोगो ये अपडेट कैसे करना उसके बारे में भी बता रखा है तो दोस्तों आपको क्या करने कि सबसे पहले जाकर इस अपडेट को करना है क्योंकि इसमें भी आपको काफी कुछ नीव देखने को मिल जाएगा और अपडेट करने के लिए आपको Wifi या data जो भी ओपन करना है ओपन क भी शुरू हो गया है और बात करने अगर हम इस अपडेट के फीचर्स की तो इसमें आपको बहुत सारे निव फीचर्स और चेनलोग भी देखने को मिल जाएगा और इसी तरह से दोस्तों जो आपका रेड्मी नोट 5 है उसमें भी आपको यह जो स्टेबल अपडेट है वो ज जल्दी मिलने वाल बागी तो आप सभी लोग को पता ही हो कि कि जब तक हम इस अपडेट को अपने फोन में फ्लैश करके नहीं देख लेते तब तक हम इसके फूल चेनलोग और फीचर्स के बारे में नहीं पता चलेगा और गाइस मैं भी आप सभी की तरह काफी अधा पास और जिसे आप अपने सीधा सिस्टम अपडेटर अप से जाकर फ्लैश करके इससे इंस्टॉल कर सकते थे लेकिन दोस्तों 10.0.4.0 की अभी मुझे इस तरह की कोई भी लीक रोम या फिर कुछ भी कुछ भी कुश्टम रोम कोई सी भी नहीं मिलिया वरनना मैं आपको इ इंस्टॉल करने के बाद ही हमें पूरा जो चेनलोग और फीचर्स के बारे में पता चलेगा तो आप सभी लोग को मुझे इस वीडियो में एतनी न्यूज देनी थी और अगर जितने भी रैड्मी नोट 5 यूजर है उन सभी को तो ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी औ मैं मिलता हूँ आपसे एक और नेक्स वीडियो में तब तक के लिए थैंक्स फॉर वाचिंग